हलो माई यूटूब फामली वेल्कम बैक तो माई चैनल तिस इस मेक्स खान ओफिशल चलिए आज मैं आपको एक यूटूब के हिटिन सेटिंग के बारे में बताना चाहता हूं चो कि बहुत इंबॉटेंट होता है एक यूटूबर्स के लिए उसके व्यूज बढ़ाने के ल सो यूटूबर्स को ओपन करने के बाद जैसे एस इस आप लोगे पास भी से मैं से ओपन होता होगा सो साइड में आप देखे एक लोगो है मेरा और आपका भी यह होगा वहाँ पर अलफबेट से होगा या फिर कोई फोटो होगा आप उसको क्लिक करके YouTube Studio में जाए YouTube Studio में आप क्लिक करें क्लिक करने के बाद आपको एक another page open होगा ठीक है तो देखे एक another page open हुआ एक another page में open हो इसको dashboard बोलते है ठीक है इसको dashboard बोलते हैं तो dash के जो चेक नीचे settings भी है settings के नीचे send feedback भी है आपको setting क्लिक करना है setting क्लिक करने के बाद आपको general channel six points है उस महाँ पर आपको channel पर क्लिक करना है चैनल पर क्लिक करने के बाद basic information है जो की another information मैं आपको definitely दूँगा एक another video में ठीक है यहाँ बहुत important ही है keywords जो की mention करना हूँ आपर keywords से लोग जो type करते हैं सच करते हैं वो आपके पास आता है बहुत important चीज़ है तो मैं आपको next topic में बताना जाता हूँ क्योंकि advanced setting है इसमें भी एक video बना दूँगा मैं आपके लिए जो फुर नाओ मैं इस पर जाना चाहता हूँ आप यहाँ पर देखेंगे standard features, intermediate features and advanced features सो मैं advanced features के बारे में यहाँ क्लिक करता हूँ क्लिक करके मैं बताता हूँ इसके बारे में तो basically यह भी बहुत important है ठीक है देखें यहाँ पर video verification है valid idea है और channel history है ठीक है आपको क्लिक करके मैं सारा चीज़ बता रहा हूँ इसके बारे में ठीक है यह वीडियो में जादा long ने करूँगा शॉट करूँगा बट यह particular इसी चीज़ को मैं point out करके इस वीडियो को बना रहा हूँ ठीक है अभी क्लिक करेंगे access features में ठीक है क्लिक करने के बाद ऐसा आएगा आपको ठीक है अपको screen पर तो यह three points अब को देता है अब किसी को भी choose कर सकते हो ठीक है किसी को भी आप choose कर सकते हो so basically last वाला लोग कम करते है क्योंकि वहाँ two months का year रहता है usually up to two months और first वाला एक दिन के अंदर हो जाता है 24 hours को बाद और second वाला भी 24 hours को बाद हो जाता है इसलिए लोग first and second को choose करते हैं so हम use video verification करेंगा अगर हम इसको click करते हैं अभी click करके मुझे next करना होगा next करने के बाद see this is the point now get email to start verification on your phone ठीक है so get email में मैं click करूंगा भी click करने के बाद we send you an email so email YouTube में मुझे email send के जो कि मुझे अभी email ID पर जाके वहां पर देखना है ठीक है क्या आया mail वहां पर देखिए मेरा first email पर मैं click कर जाए ठीक है अभी open करूंगा let's create your video verification अला आई ठीक है अब यहां set verification आई इसको मैं click जैसा ही करूंगा यह बहुत important setting है जो कि आप लोगों को नहीं पता actually मैं मुझे भी नहीं पताता है ठीक है so अभी यह click करने से आपका scan QR code with your phone यह एक ऐसा आता है आप लोगों कोई बात नहीं है यह पैसा कटने वाला कोई scan code नहीं है अब अपने phone से इसको scan करेंगे को अभी phone से आप scan कर सकते हैं जिस phone में आपको video लेना पड़ेगा ठीक है verifying is with you हमने यह कर दिया है video हमने वहाँ पर phone अपने phone से मैंने कर दिया है तो उसके बाद यह आपको message मिला by google ठीक है अब इसको जैसे है तो फिर मैंने your video is in review मैं जो phone से अपने video बनाया ठीक है phone से video बनाने के बाद यह मुझे message आया ठीक है एक message मुझे मिला google के site से अभी मैं इसको अटा कि मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है ठीक है मैं जब जैसे पुराने page पर अपना किया तो यह ही आया मुझे यह आया अब यह मुझे कह रहा है कि password डालोगे password डाल के मुझे next करना है password इस वज़ा से that means मैं ही हूँ वह videos जो मैंने किया तो इस वज़ा से मैंने पना password डाला ठीक है password डालके next नेक्स क्रिनिक बाद step verification है ठीक है step verification आपका जो YouTube में नंबर दिया हूँ है YouTube में आपका जो नंबर दिया हूँ सेम नंबर पर आपका OTP आएगा ठीक है OTP आने के बाद आप यहां OTP यहां पर mention करेंगे second verification पर आप OTP अपना जैसे mention करते हैं then you click next ठीक है जैसे अप next click करेंगे ठीक है एक अनाधर आपको देखें यू आर साइंट इन ठीक है मैं साइंट इन हो चुका हूँ ठीक है यह मुझे Google बोल रहा है कि मैं ओके हूँ मैं जो वीटियो बनाया मैं ही हूँ मेरा phone verification सब चीज़ और टीपी आ गया है अभी मैं ही हूँ अभी मैं आपको दिखाता हूँ हूँ एक फिर से मुझे Google से मेल आया कि चेक एक्टिविटी जो कि मुझे पता है कि मैं सब सही है ठीक है अभी देखिए जो हमने advanced features जो हमने किया था वह पिंडिंग हो गया ठीक है वह 24 वर्स लेगा निच्चे में हम एंशन किया 24 वर्स लेगा डैट मिस वंडे ठीक है हमना वीडियो वरिफिकेशन किया हमने तो एक दिन लेगा ठीक है 24 वर्स लेगा अप लोगों एक से hardly two days के अंदर हो जाएगा ठीक है so be in patience ठीक है फिर 24 वर्स के बाद जैसे में यह पेंडिंग आ जाया तो मैं एक शॉट्स वीडियो के थुरू आपको मेंशन कर दूँगा और मैं बहुत शॉट्स वीडियो बनाना चाहरा था बट अंडिम अगर आपको यह वीडियो बहुत अच्छे लगा है helpful आपको अज़र होगा तो मझे बहुत अच्छे लगएगा thank you for गवर नियोक ती यह जा तो तू रए सब्सक्ति निए की ने लिए सब्सक्राइब सब्क्राइब टो क्या सब्सक्राइब टू ए घिए।